तो हेलो my dear family, तो कैसे हैं आप सब? होप आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। सो गाइज आप लोगों के लिए बहुत बड़ा अपडेट लेके आया हूँ। Within a ten to fifteen days Signature अपना अल्ट्रा लग्जरी प्रोजेक्ट लॉन्च कर देगा Sector 71 के अंदर, ठीक है जी। एंड इसके अंदर अप्लाई करने का प्रोसेस भी समझ लेते हैं। जो पिछले प्रोजेक्ट में सेक्टर 37 डी के अंदर लॉन्च किया था सिग्नेचर ने अपना लग्जरी प्रोजेक्ट, वहाँ का प्रोसेस अलग था और यहाँ का प्रोसेस अलग रहने वाला है। तो ये समझने की बात है, आप प्लीज अच्छे से समझिएगा। जैसा कि आपने नोटिस किया होगा, आशियाना अपना प्रोजेक्ट कभी भी लॉन्च करता है, उसका जो लॉन्चिंग प्रोसेस है वो बिल्कुल डिफरेंट रहने वाला है, ठीक है, बिल्कुल डिफरेंट रहता है। सो सेम इस बार सिग्नेचर सेम प्रोसेस अपनाने वाला है ईओआई का। अब मैं आपको समझा देता हूँ, आप हमसे कोऑर्डिनेट करते हैं तो हम आपको एक ईओआई Form फिल करने के लिए देते हैं। आप ईओआई Form फिल करते हो, उसमें आप आधार कार्ड देते हो, हमें पैन कार्ड देते हो, पासपोर्ट साइज फोटो देते हो, फोन नंबर देते हो, मेल आईडी देते हो, राइट, एंड एक चेक देते हो एक्स अमाउंट का। अब कितनी अमाउंट का चेक जाएगा उसके लिए आप हमें नीचे दिए नंबर पे कॉल कर लेना। सो ईओआई Form फिल हम करके रखते हैं। सिग्नेचर एक पर्टिकुलर टाइम पे हमको एक ऑनलाइन लिंक जनरेट करके देता है, हम उसकी पीडीएफ बना के उस लिंक पे अपलोड करते हैं, अपलोड करते हैं उसमें हम पूरा ईओआई Form फिल अपलोड करते हैं, आपके Aadhaar card, PAN card, photo, X Y Z जो भी डॉक्यूमेंटेशन है वो सारी अपलोड करते हैं। उससे एक ईओआई नंबर जनरेट होता है, उसके अकॉर्डिंग सिग्नेचर आपको बुलाता है एंड यूनिट अलॉट करता है। जितना जल्दी Form फिल किया जाएगा उतना अच्छा ईओआई नंबर आपको मिलेगा एंड उतनी अच्छी इन्वेंट्री के आप हकदार रहेंगे। सो, इस तरह का प्रोसेस बनाया है सिग्नेचर ने, इस तरह से आप अप्लाई करेंगे। एंड प्लीज अगर आप इंटरेस्टिंग है, अगर आप रियल बायर हैं, आप रियल इन्वेस्टर है या एंड यूजर के लिए आप लेना चाहते हैं ना, तो डिले मत कीजिएगा, समय पे Form फिल कर देना, समय पे आप हमसे कोऑर्डिनेट कर सकते हैं सो that कि आपको इसमें इन्वेंट्री मिल जाए। अब बात आ रही है कि ultra luxury, ultra luxury, ultra luxury. First of all what is the real definition of ultra luxury. इन्होंने 37 डी में भी प्रोजेक्ट लॉन्च किया था, that is also ultra luxury. अब ये कह रहे हैं हम Sector 71 में कर रहे हैं, वो ये भी बोल रहे हैं कि अल्ट्रा लग्जरी प्रोजेक्ट है। First of all let me tell you what is the real definition of ultra luxury project. देखो अल्ट्रा लग्जरी प्रोजेक्ट है, 60 मीटर रोड से एंट्री एग्जिट हो, ठीक है जी। काफी प्रोजेक्ट है जो 60 मीटर रोड से नहीं दे पाते हैं, 24 मीटर रोड से दे पाते हैं, तो उनके लिए ये पॉइंट हट जाता है, बाकी और पॉइंट में वो फुलफिलमेंट कर देते हैं, ठीक है। मेन एंट्रेंस 60 मीटर रोड से होनी चाहिए, लो डेंसिटी प्रोजेक्ट होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे एक एकड़ के अंदर मात्र 50 यूनिट्स है गाइज। व्हाइटलैंड का प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ था Sector 76 के अंदर, वहां पे आपको एक एकड़ के अंदर 45 यूनिट देखने को मिली थी एंड now they launch 71 के अंदर सिग्नेचर, यहाँ पे आपको एक एकड़ के अंदर 50 यूनिट्स देखने को मिलेगी, ठीक है। एंड जो साइजेस है, क्या छोटा तो नहीं है कि 1300 स्क्वायर फीट है, 1400 स्क्वायर फीट है, ठीक है, उसको हम अल्ट्रा लग्जरी नहीं बोलेंगे। यहाँ पे जो साइज है वो साइज स्टार्ट है 2300 स्क्वायर फीट से and goes up to 3400 square feet.
कि 34 का 33 भी हो सकता है। ये भी अप्रॉक्स साइजेस बता रहा हूँ, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। अभी सिग्नेचर की साइड से एग्जैक्ट डिटेल्स नहीं आई है, कंपनी बोल के चल रही है, ये जो आपको जो डिटेल्स बताई अप्रॉक्स है। सो रियल डेफिनेशन इज आपकी 60 मीटर रोड से एंट्री है, लो डेंसिटी प्रोजेक्ट है, एमिनिटीज आपको अच्छी दी जाए, साइजेस है वो अच्छे हो, एंड आसपास की लोकेलिटी कैसी है। इसके जो फ्रंट में डीएलएफ अल्मेडा है, ठीक है, बहुत बड़ी टाउनशिप है डीएलएफ की, वहां पे आप कह सकते हैं अप्रॉक्स दो लाख रुपए गज का रेट है, ठीक है। वहां पे आप फ्लोर लेंगे तो अप्रॉक्स साढ़े तीन चार करोड़ के आसपास का फ्लोर है। तो this is the definition of ultra luxury. Pyramid का प्रोजेक्ट है जो कि लेके आया था sixteen thousand rupees per square feet का रेट लेके आया था। एंड एक प्रोजेक्ट है सिग्नेचर का जिसका नाम है signature Endure Height, which is an affordable project. Affordable project मात्र वो ही है, उसके अलावा आपको सारे लग्जरी प्रोजेक्ट देखने को मिलेंगे in future. And please video पूरी देखिएगा, बहुत मेहनत की है इस वीडियो पे, and no doubt this video is going to be a very informative video for you guys. यहाँ पे मैं आपको साइट विजिट भी कराऊंगा, why we should go for this project और why we should go for SPR road, इस पे भी हम डिस्कशन करेंगे, ठीक है जी। अब समझ लेते हैं इस प्रोजेक्ट के बारे में। ये तो मैंने आपको एक टेंटेटिव चीजें बताई है कि भैया लग्जरी की डेफिनेशन क्या होती है। Let discuss about this project. First of all यहाँ पे जो टोटल टाउनशिप है वो है 125 एकड़ की टाउनशिप। यहाँ पे अप्रॉक्स 6 टू 7 फेजेस आपको देखने को मिलेंगे। जिन्होंने फर्स्ट फेज में एंट्री ले ली तो नो डाउट वो हमेशा से ही टॉप पे रहेंगे, इन द सेंस सबसे ज्यादा अप्रिसिएशन उनको मिलेगा। फॉर एन एग्जाम्पल व्हाइटलैंड का प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ था, व्हाइटलैंड एस्पेन फेज वन, दस हजार पांच सौ का रेट है। आज जो फेज थ्री का जो रेट है उन्होंने सत्रह हजार पांच सौ कर रखा है। मैं कह रहा हूं रीसेल के अंदर भी आप चीजें देखोगे ना तो साढ़े चौदह हजार की चीजें हैं। आज के आज के अकॉर्डिंग आप देखो जो फेज वन वाला है वो सत्तर लाख रुपए, सत्तर लाख रुपए प्लस है। तो फेज वन का ये बेनिफिट मिलता है बॉस। तो यहाँ पे तो आपको phase one, phase two, phase three, phase four, phase five, phase six तक आपको देखने को मिलेंगे। जो फेज सिक्स और फेज वन में ना लगभग डबल का डिफरेंस आ जाएगा। तो इसलिए फेज वन के अंदर आप एंट्री लो। And I have multiple of examples phase one के। फेज वन आप आशियाना देख लो, आशियाना का जो फेज वन के अंदर जो रेट था और जो आज रेट है डबल है बॉस, डबल का रेट आ चुका है, ठीक है। उस टाइम नब्बे नब्बे लाख रुपए की चीजें बेची हुई है हमने, एंड अब दो दो करोड़ से भी ऊपर की चीजें बेची हमने फेज थ्री के अंदर। सो फेज वन है, ये सबसे अच्छा बेनिफिट आप यहाँ पे ले सकते हैं। Total township is 125 एकड़। फेज वन जो लॉन्च कर रहे हैं ये कर रहे हैं 14.5 एकड़ के अंदर। टोटल टावर आर सेवन। अगर जो डेंसिटी निकल के आती है 50 यूनिट पर एकड़ की डेंसिटी निकल के आती है। ग्राउंड प्लस 40 तक आपको फ्लोर देखने को मिलेंगे, ट्रिपल हाइट लॉबी देखने को मिलेंगी। Two to a core 4.5 BHK के अंदर आपको मिलेगा। Two to a core 3.5 BHK के जो टावर रहेगा वहां पे थ्री टू अ कोर आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। एंड जो सबसे अच्छी बात है थर्टीएथ फ्लोर पे आपको स्काई गार्डन देखने को मिलेगा।
सभी टावर के टेरिस पे आपको यहाँ पे गार्डन देखने को मिलेगा। हाँ, आप कह सकते हो स्काई टेरिस आपको देखने को मिलेगा। एंड 4.5 BHK है जिस टावर पे, वहां पे आपको 5 लिफ्ट मिलती है, 3.5 के अंदर आपको 6 लिफ्ट मिलती है। जो सबसे अच्छी बात क्या है, जो साइजेस है ना यहाँ पे वो बहुत बेहतरीन आपको देखने को मिलेंगे। जो मास्टर बेडरूम है उसका साइज है 17 बाय 13 एंड जो डेक एरिया है जो कि सबसे लुक्रेटिव है उसका साइज है 28 बाय 7। इतना बड़ा डेक एरिया जल्दी से देखने को नहीं मिलेगा। आशियाना का फेज 3, फेज 1, फेज 2 में जो डेक एरिया था वो अप्रॉक्स दस बाय दस या टेन बाय एट का था डेक एरिया। यहाँ पे आपको उसे लगभग लगभग दुगना मिलता है, 28 बाय 17 का deck area. Deck area as a balcony नहीं कह सकते, बालकनी अलग है, चार बालकनी अलग से मिलती है। ये स्पेसिफिक डेक एरिया की बात करूं, डेक एरिया इतना बड़ा एरिया हो जाता है ना, आप ये लगा लो आप यहाँ पे पार्टी कर सकते हो इजीली 15 टू 20 बंदे, या आप कह सकते हो हाँ 15 टू 20 बंदे के अप्रॉक्स आप गैदरिंग कर सकते हो, फैमिली गैदरिंग आप कह सकते हैं, ठीक है जी। सात स्विमिंग पूल मिलते हैं, मींस हर टावर के साथ एक स्विमिंग पूल मिलता है। 90% ग्रीन एरिया मिलता है गाइस यहाँ पे आपको। अगर हम बात करते हैं एमिनिटीज की, इंटरनल ही मीन सोसाइटी के अंदर ही आपको मूवी थिएटर मिल जाता है, कहीं जाने की जरूरत नहीं है। फैमिलीज के साथ, फ्रेंड्स के साथ आप मूवी एंजॉय कर सकते हो इंटरनल ही, टाउनशिप के अंदर ही आप मूवीज देख सकते हैं, ठीक है जी। एंड फुली फर्निश्ड आपको अपार्टमेंट मिलता है, fully loaded modular kitchen with chimney and hob मिलता है। फर्स्ट ट्रांसफर आपको यहाँ पे फ्री मिलता है। सो गाइस अब बात कर लेते हैं प्राइसिंग। प्राइसिंग क्या रहने वाला है। 4.5 BHK का जो साइज आपको यहाँ पे मिलेगा वो मिलेगा 3200 से लेके 3300 का साइज आपको देखने को मिलेगा 4.5 के अंदर। एंड जो प्राइसिंग रहने वाला है 4.5 का वो रहने वाला है 17,500 रुपीज पर स्क्वायर फीट, बट यहाँ पे आपको 1000 रुपीज का डिस्काउंट मिल जाता है। मींस जो प्राइस निकल के आता है 16,500 का प्राइस निकल के आता है। Then if you talk about the 3.5 BHK जो साइज रहने वाला है 2600 से लेके 2800 तक का साइज आपको देखने को मिलता है। एंड जो प्राइस रहने वाला है 18,000 पर स्क्वायर फीट का प्राइस रहने वाला है। इन्होंने 3.5 का थोड़ा सा 500 रुपीज पर स्क्वायर फीट का प्राइस ज्यादा रखा है एज कंपेयर टू 4.5 BHK। अगर हम बात करते हैं जो इन्वेंट्री स्टार्ट हो जाएगी यहाँ पे 4 करोड़ 60 लाख से स्टार्ट हो जाएगी and goes up to 6 CR, 6 crore तक की इन्वेंट्री आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। इस प्राइस के अंदर EDC, IDC, IFMS and car parking, club membership की बात चल रही है। EDC, IDC and car parking include है। मोस्ट पॉसिबिलिटी क्लब मेंबरशिप भी इसी के अंदर इंक्लूड होगी, बट अभी 100% गारंटी नहीं दे सकता क्योंकि कंपनी की साइड से जो अपडेट आया वो बोल रहा है उस पर बात चल रही है। Now let's talk why we should go for this project और we can say why we should go for this location. So guys first of all मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं कि हमें SPR road पे क्यों जाना चाहिए या फिर आप अपने पैसे 4 साल के अंदर डबल कहां पे कर सकते हैं। So SPR is the location जहां पे आप अपने पैसे 4 साल के अंदर डबल कर सकते हैं। मैं नहीं कहूंगा द्वारका एक्सप्रेसवे, मैं नहीं कहूंगा गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन। वजह मैं बता देता हूं आपको, SPR पे अभी बहुत बहुत डेवलपमेंट अभी बाकी है।
पहला reason why we should go for this location और SPR road, proposed metro है। इन फ्यूचर आपको 4 साल, 5 साल, 6 साल के अंदर मैं कह रहा हूँ जिस दिन मेट्रो आ गई ना यहाँ पे, नो डाउट वैसी बूम आ जाना है। देन साइबर सिटी 2 सबसे मेन रीजन है साइबर सिटी 2। जिस दिन साइबर सिटी 2 बनने स्टार्ट हो गई, जिस दिन इतना एम्प्लॉयमेंट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ना, गोल्फ कोर्स रोड मात्र साइबर सिटी 1 के वजह से चल रहा है। जिस दिन साइबर सिटी वहां से खत्म होगी ना, गोल्फ कोर्स रोड खत्म हो जाएगा, ये आप लोगों को भी पता है। जितना भी एम्प्लॉयमेंट है ना जो साइबर सिटी 1 में जॉब करते हैं, वो मोस्टली रहता है गोल्फ कोर्स रोड पे, या फिर हम कह सकते हैं गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन पे। So golf course road cyber city 1 की वजह से चल रहा है। नाउ SPR road पे जो बूम आएगा, SPR road पे जो अच्छा इंप्लॉयमेंट आएगा, साइबर सिटी साइबर सिटी 2 में जो अच्छा इंप्लॉयमेंट आएगा वो कहाँ रहेगा, वो SPR road पे प्रेफर करेगा रहने के लिए। सो साइबर सिटी सबसे पहला एक रीजन है SPR road का, जहां पे एम्प्लॉयमेंट आएगा, जहां पे अच्छे रेट आपको देखने को मिलेंगे। मात्र 5 मिनट की ड्राइव है from this location to cyber city. Then American Express, approx thirty thousand, approx thirty thousand jobs opportunity है अमेरिकन एक्सप्रेस जो बिल्डिंग बनी हुई है सेक्टर 71 के अंदर। Air India is also planning to launch 6 lakh square feet of training centre and DLF rapid metro को एक्सटेंड करता हुआ कहां से 56 57 सेक्टर से लेके एक्सटेंड करता हुआ 76 75 ए तक लेके आ रहा है, मीन साइबर सिटी 2 तक लेके आ रहा है। सो जो ये चीजें मैं जो बता रहा हूँ ना, ये पॉइंट्स गाइस बहुत मैटर करते हैं। जहां पे डेवलपमेंट होना बाकी है वहां पे रेट बढ़ना अभी बाकी है, जहां पे डेवलपमेंट हो चुकी है वहां पे रेट बहुत धीरे धीरे बढ़ते हैं। एग्जाम्पल आपके सामने गोल्फ कोर्स रोड है, वहां पे टोटली डेवलपमेंट हो चुकी है, बहुत ज्यादा डेवलपमेंट नहीं होनी है वहां पे, मोस्टली तो हो ही चुकी है, होनी तो क्या ही है, अब क्या ही डेवलपमेंट होगी, पूरा डेवलप हो चुका है गोल्फ कोर्स रोड। सो वहां पे ना बहुत कम रेट आपको देखने को मिलेंगे एक्सटेंड होते हुए। हाँ, अगर आप मुझे गोल्फ कोर्स रोड पे कमेलियाज का एग्जांपल बोलोगे भैया उसका तो रेट डबल हो गया, नो डाउट बिल्कुल डबल हो गया। डीएलएफ तो कुछ भी कर सकता है, वो तो भैया आज डबल करा है कल 200 करोड़ का अपार्टमेंट कर देगा, ठीक है जी, उसका तो माल बिकता रहेगा, तो वो चीज़ अलग है। कुछ स्पेसिफिक एग्जाम्पल अगर आप मुझे दो तो वो चीज़ें अलग है, बट बहुत कम स्पीड से अब रेट बढ़ेंगे गोल्फ कोर्स रोड के। अब जो रेट बढ़ने ना वो बढ़ेंगे SPR road पे। Now let's talk about the connectivity. Connectivity भी एक बहुत मेजर पॉइंट रहने वाला है जो जिसके वजह से आपके प्राइस बढ़ेंगे। कनेक्टिविटी आपको डायरेक्ट मिल जाती है द्वारका एक्सप्रेसवे, जो क्लोवर लीफ फ्लाईओवर है ना, मात्र 5 मिनट की ड्राइव है क्लोवर लीफ फ्लाईओवर की। वहां से आप एन एच एट कनेक्ट कर सकते हैं डायरेक्ट, वहां से आप दिल्ली कनेक्ट कर सकते हैं, वहां से आप डायरेक्ट एयरपोर्ट कनेक्ट कर सकते हैं, वहां से आप अगर क्लोवर लीफ फ्लाईओवर से राइट हो जाते हैं तो अब हीरो होंडा चौक हो गया, राजीव चौक कनेक्ट कनेक्ट कर सकते हैं, लेफ्ट हो जाते हैं तो मानेसर कनेक्ट कर सकते हैं, जयपुर कनेक्ट कर सकते हैं। एंड सोहना रोड भी अगर आप जाते हैं, मीन्स अपना वाटिका चौक भी जाते हैं तो मात्र 5 मिनट ही लगने हैं।
SPR road से आप डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हैं अपना golf course road, golf course extension. जो कनेक्टिविटी है वो बहुत स्मूथ है, आप कहीं भी जाना चाहते हैं तो बहुत स्मूथली, बहुत इजीली कनेक्ट कर सकते हैं। एक मिड की लोकेशन है, क्लोवर लीफ फ्लाईओवर एक मिड की लोकेशन है जहां पे आप चारों साइड से कनेक्ट कर सकते हैं। एंड 36 सेक्टर के अंदर ग्लोबल सिटी आ रही है, सबको पता है, नो डाउट समय लगेगा, बहुत समय लगेगा, बिल्कुल लगेगा, बट जिस दिन ग्लोबल सिटी बनना स्टार्ट हो चुकी है या बन के तैयार हो जाएगी तो मात्र 10 से 12 मिनट की ड्राइव है फ्रॉम SPR road. Employment बढ़ेगा तो रेट बढ़ेंगे, ठीक है जी। तो यहाँ पे इंप्लॉयमेंट बढ़ना ही बढ़ना है एट एनी कॉस्ट। अगर वीडियो अच्छी लगी तो अपने दोस्तों को शेयर कर दो जो भी प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं, जो प्रॉपर्टी मार्केट में सर्च कर रहे हैं। अगर आप इन्वेस्टर हो तो जल्दी से कॉल कर लो। जो भी क्वेरीज है regarding this project, regarding SPR road, आप हमसे डिस्कशन कर सकते हैं। पर्टिकुलरली आप डायरेक्ट मुझसे डिस्कस कर सकते हैं। एंड ज्यादा डिले मत कीजिएगा क्योंकि रेट बहुत तेजी से भागने वाले हैं SPR road के। नो डाउट काफी बंदों की क्वेरीज आती है कि पहले ऑलरेडी इन्होंने महंगा लॉन्च किया है, क्या ये और रेट बढ़ेंगे? सो अब मैं कह रहा हूँ डेढ़ साल पीछे चले जाओ, डेढ़ साल पहले भी ये वर्डिंग्स थी आप लोगों की, छः महीने बाद भी ये वर्डिंग्स थी आपकी, एक साल बाद भी ये वर्डिंग्स थी और आज भी यही वर्डिंग्स है। रेट नहीं रुक रहे हैं और रेट नहीं जल्दी से अब रुकेंगे। डेढ़ साल तक तो रेट बढ़ने ही बढ़ने हैं, डेढ़ साल बाद में भी मार्केट थोड़ी स्लो हो सकती है। So guys thank you so much and please channel को सब्सक्राइब कर लेना एंड नीचे, नीचे डिस्क्रिप्शन पे जाके WhatsApp Community ज्वाइन कर लो, सो that कि आपका ही बेनिफिट है। डेली बाय डेली आपको अपडेट मिलता रहेगा। हर एक टॉपिक पे वीडियो बनाना संभव नहीं है, बट कम्युनिटी में अपडेट देना संभव है। सो कम्युनिटी ज्वाइन कर लीजिएगा and please do subscribe my channel. आप वीडियो तो पूरी देख लेते हो, बस सब्सक्राइब करना भूल जाते हो। अब मैं एक क्लिप और डाल देता हूँ, क्लोवर लीफ फ्लाईओवर से आपको विजिट करा देता हूँ सिग्नेचर की लोकेशन। बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी नो डाउट, बट इस वीडियो को देखने के बाद ना आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, ये मैं गारंटी देता हूँ। मोस्टली सारी चीजें मैंने आपको बता दी है, विजिट भी मैंने आपको बता दी, why we should go for this project ये भी बता दिया, ये लग्जरी की क्या डेफिनेशन होती है ये भी बता दिया। आपको नीचे जो नंबर दिख रहा है वो व्हाट्सएप पे भी है एंड डायरेक्ट आप कॉल भी कर सकते हैं। बेटर है आप व्हाट्सएप पे सिग्नेचर 71 या एस जी 71 लिख के आप हमें व्हाट्सएप कर दें, मेरी टीम आपसे कोऑर्डिनेट कर लेगी। अगर आपको मुझसे डायरेक्ट कनेक्ट करना है तो आप मेरी टीम से बोल सकते हैं कि योगेश जी से कनेक्ट करना है, आप मेरे से भी डायरेक्ट बात कर सकते हैं, या फिर बेटर है आप डायरेक्ट कॉल कर लीजिए सो that कि आप अच्छे से हम डिस्कशन कर सकें इस प्रोजेक्ट पे। Thank you so much.